नमस्कार दोस्तों, मैं कपिल चारण, व्याख्याता राजनीति विज्ञान, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे अपने चैनल RPSC Only में। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे agnipath योजना के बारे में। दोस्तों, आप जानते हैं कि इस योजना को लेकर देश भर में बवाल मचा हुआ है। ये योजना हमारे एग्जाम के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, चाहे वो सब इंस्पेक्टर इंटरव्यू जो होने जा रहे हैं उनके लिए, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू होने जा रहे हैं उनके लिए, चाहे आगामी आरएस भर्ती परीक्षा हो, 1st Grade exam हो, 2nd Grade exam हो, सभी के लिए ये योजना बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। क्वेश्चन निश्चित रूप से बनने वाले हैं। इस योजना के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम एनालिटिकल जो चीज़ें वो देखेंगे, इसका विरोध क्यों हो रहा है वो जानेंगे, इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके जो बीच का रास्ता कैसे निकाल सकते हैं या आगे की सोच हमारी क्या हो सकती है वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों सबसे पहले बात करें agnipath योजना की, तो जो दोस्तों ये agnipath योजना है ये बेसिकली इसके तहत क्या होगा कि जो इंडियन आर्मी है, नेवी है और एयरफोर्स है, उनमें सैनिकों की भर्ती होगी और ये भर्ती होगी चार साल के लिए। आयु सीमा जो रखी गई है वो साढ़े सत्रह वर्ष से लगाकर इक्कीस वर्ष तक वाले जो युवाओं हैं उनको मौका मिलेगा। हालांकि इसका विरोध हुआ तो बाद में थोड़ा किया गया कि इस साल के लिए जो अधिकतम आयु सीमा में दो से तीन साल की जो है छूट प्रदान की जाएगी। और इस agnipath योजना के थ्रू जो सैनिक भर्ती होंगे उन्हें नाम दिया जाएगा agniveer. ये भर्ती चार साल के लिए होगी और चार साल के बाद क्या होगा दोस्तों, पिचहत्तर फीसदी सैनिकों को घर भेज दिया जाएगा। यानी कि अगर चार सैनिक चुने जाएंगे तो उसमें से तीन सैनिकों को घर भेज देंगे और एक सैनिक को आगे के लिए जो प्रमोशन मिले, आगे के लिए परमानेंट कर दिया जाएगा और उसे जो कमीशन मिल जाएगा। अब जो शेष ट्वेंटी फाइव फीसदी है उनको स्थायी जवान नियुक्त किया जाएगा, जिसे मैं बता चुका हूँ आपको। अब दोस्तों बात करें agnipath जो योजना है उसमें भर्ती कैसे होगी, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा agnipath योजना सिर्फ जवानों के लिए है, यानी कि अफसरों पर, अफसरों की जो भर्ती होती है मिलिट्री में वो इसके थ्रू नहीं होगी। और वर्तमान में जो खुली भर्तियाँ होती है आर्मी के लिए आ, वो अब agnipath योजना के थ्रू होगी। ये तो कुछ इसके जो बेसिक्स हैं वो हमने जाने। अब दोस्तों बात करें इसमें मिलने वाले वेतन भत्तों और सुविधाओं की, तो आपको पूछा जा सकता है एग्जाम में। इसके तहत दोस्तों क्या होगा, जो चार साल अग्नि जो वीर होंगे उनको पहले साल में तीस हज़ार रुपये उनकी सैलरी होगी, दूसरे साल में तैंतीस हज़ार होगी, तीसरे साल में छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये यानी साढ़े छत्तीस हज़ार रुपये सैलरी होगी। पूछा जा सकता है एग्जाम में पहले साल में कितनी है, दूसरे साल में कितनी है, तीसरे साल में कितनी है और चौथे साल में आपको चालीस हज़ार रुपये की जो मंथली सैलरी मिलेगी, यानी अच्छा खासा पैसा इसमें मिलने वाला है आपको। इसके अलावा चूंकि आप आर्मी की जो कह सकते हैं जॉब है इसमें रिक्स और हार्डशिप जो अलाउंस होते हैं, वेतन भत्ते होते हैं वो मिलेंगे, राशन अलाउंस मिलेगा, ड्रेस जो आर्मी की ड्रेस होती है और जो ट्रैवल अलाउंस होता है वो मिलेगा। आर्मी की ड्रेस हालांकि थोड़ी जो मैन आर्मी से थोड़ी अलग होगी ऐसा कहा जा रहा है। इसके अलावा जो स्पेशलाइज्ड मैन पावर चाहिए होती है उनके लिए जो आईटीआई है और दूसरे टेक्निकल इंस्टीट्यूट है उनसे युवाओं को लिया जाएगा। और चार साल पूरा होने के बाद जब युवा सैनिक से बाहर जो युवा है वो सैन्य सेवा से बाहर हो जाएंगे तो उन्हें एक सेवा निधि मिलेगी, उन्हें कुल जो उनके जो सैलरी होगी उसमें कुछ हिस्सा करता रहेगा, उतना का उतना हिस्सा जो है वो गवर्नमेंट भी कंट्रीब्यूट करेगी, उसको समझते हैं। इसमें क्या होगा दोस्तों, हर महीने क्या होगा, हर महीने की सैलरी से तीस परसेंट अमाउंट कटेगा। अगर सैलरी से पहले साल अगर जो सैलरी तीस हज़ार है या लास्ट साल चालीस हज़ार है, उसका तीस परसेंट कट जाएगा और जो तीस परसेंट होगा उतनी की उतनी राशि सरकार डालेगी। इस तरह ये रकम है जो चार साल में ये रकम पहुंच जाएगी ग्यारह ग्यारह लाख सत्तर हज़ार रुपये। और जब ये रकम आप चार साल के बाद अगर आपको आउट कर दिया जाता है उससे प्रोसेस से, तो फिर आपको एक साथ ये रकम मिलेगी और इसमें कोई इनकम टैक्स नहीं कटेगा। ये बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। इसके अलावा क्या होगा कि अगर आपको आर्मी की सर्विस के दौरान, ठीक है, अगर आपके लाइफ के साथ कुछ हो जाता है तो वो आपको अड़तालीस लाख रुपए का लाइफ इंश्योरेंस जो कवर है वो भी मिलेगा और उस इंश्योरेंस कवर के लिए आपको कोई भी प्रीमियम नहीं भरना, ये ध्यान रखिएगा। कितने रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलेगा? अड़तालीस लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलेगा और चौवालीस लाख रुपए का आपको क्या मिलेगा, एक्स ग्रेशिया भी मिलेगा अगर सर्विस के दौरान आपकी मौत हो जाती है तो। और उसके बाद अगर मान लो पहले साल ही आपकी सर्विस के दौरान मौत हो गई तो आपके तीन साल की जो सर्विस जितनी जितनी भी सर्विस बची है उस उस सर्विस बची हुई जो सर्विस की सैलरी भी आपको मिलेगी और उस बच्चे वक्त की सेवा निधि का हिस्सा भी आपको मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छी मतलब कह सकते हैं पहल कह सकते हैं, मतलब पहले साल में किसी अग्निवीर की मौत हो गई तो तीन साल की सैलरी उसे कंटिन्यू मिलती रहेगी उसके परिवार को या जो भी उसका नॉमिनी होगा उसको मिलेगी। इसके अलावा किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति अग्निवीर जो है वो सेना के दौरान, सर्विस के दौरान विकलांग हो जाता है तो उससे भी एक बार आर्थिक सहायता जो है वो मदद का प्रावधान इसमें किया गया है। तो ये तो थी योजना, हमने जाना बेसिक्स। तो सवाल कैसे बन सकते हैं कि भाई जो एक्स ग्रेशिया है वो कितना मिलेगा, चौवालीस लाख का। इसके अलावा जो लाइफ इंश्योरेंस कवर कितना है वो अड़तालीस लाख रुपए का, ठीक है। तो और फर्स्ट साल सैलरी कितनी है, सेकंड साल सैलरी कितनी है, इसको लेकर सवाल जो है वो बन सकते हैं। अब बात करते हैं इसके एनालिटिकल वाले पार्ट की। दोस्तों पहले हम देखेंगे इस जो स्कीम इसका विरोध क्यों हो रहा है। दोस्तों विरोध के पीछे सरकार ने कुछ चीज़ें क्लियर नहीं की, उसके पीछे विरोध है। एक तो क्या हुआ कि वर्तमान में जो कुछ भर्तियां हैं इसमें, इसके साथ देखो दोस्तों, जो थल सेना है, जो वायु सेना है, जो और जो हमारी जल सेना है, तीनों के तहत भर्ती होने वाली है। और वर्तमान में कई जो प्रक्रियाएं हैं वो चल रही है। जैसे कि इस वीडियो के रिसर्च के दौरान मैंने पाया कि जो एयरफोर्स की भर्ती है वो लगभग कंप्लीट हो चुकी है, उनका सारा प्रोसेस हो चुका है, लेकिन उनको ज्वाइनिंग नहीं दी गई है। तो अब जो उस भर्ती कैंडिडेट उनको ये लग रहा है कि कहीं क्या पता हमारी भर्ती वापस नहीं हो जाए, क्यों ज्वाइनिंग ऑर्डर तो आए नहीं। तो इसको लेकर जो अभ्यर्थियों के मन में शंका है और जितने भी हिंसक गतिविधियां हो रही है इसके पीछे ऐसे अभ्यर्थी भी हैं क्योंकि उनके जॉब पे संकट आ रहा है सीधा। तो सरकार को इसको लेकर स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए और बेहतर ये होगा कि उनको ज्वाइनिंग दे दे। दोस्तों ये इसका समाधान हो सकता है। दूसरा है आयु सीमा में छूट का मामला। एक्चुअली दोस्तों हुआ क्या कि पिछले दो तीन सालों से कोविड वाली सिचुएशन चल रही है, आर्मी की भर्ती हुई नहीं है, तो कई जो बच्चे हैं वो ओवर एज हो रहे हैं, इक्कीस साल की उम्र को पार कर जाएंगे, तो उसमें छूट दे देनी चाहिए। सरकार ने छूट दे दी है, माननीय रक्षा मंत्री जी राजनाथ सिंह जी का बयान इसको लेकर आ चुका है। तीसरा जो उसकी आलोचना की जा रही है कि सैन्य सेवा का संविदाकरण हो जाएगा, यानी कि अब सेना में भी ठेका पद्धति चलेगी, परमानेंट जो जवान है वो नहीं आएंगे। तो इसमें दोस्तों ये है कि जो ये स्कीम है agnipath scheme, इसमें क्या कर दिया जाएगा, इसका दायरा बढ़ा दिया जाएगा। यानी पहले अगर एक हज़ार जो सैनिकों की भर्ती होती, सपोज एग्जांपल ले रहा हूँ, एक हज़ार जो सैनिकों की भर्ती होती तो थी, तो अब तीन गुना हो गया, यानी तीन हज़ार जो सैनिकों की भर्ती होगी। और उसमें से तीन हज़ार जो सैनिकों की भर्ती होगी उसमें से अगर मान लो कि जो सेवेंटी फाइव परसेंट है उनको चार साल बाद हटा दिया जाएगा, तो भी कुल मिला के आप कह सकते हैं कि जो अगर तीन हज़ार जो सैनिक उनकी भर्ती उसमें से सेवेंटी फाइव परसेंट हटा देते हैं, तो भी अगर आप रेशो निकालें तो सात सौ से साढ़े सात सौ के करीब जो सैनिक है वो बचेंगे। यानी कुल मिला के कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत जो सेना का है संविदाकरण हो रहा है, लेकिन भर्ती बढ़ गई उसकी तुलना में, और चार साल तक उन लोगों को रोजगार भी मिल रहा है, तो वो चीज़ है। सरकार को थोड़ा और करना चाहिए, बेटर तरीके वैसे की वैसी सिचुएशन रखनी है तो इसमें थोड़ा दायरा थोड़ा और विस्तृत कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, इसमें ये कर सकते हैं कि इसमें जो तीन गुना भर्ती करे वो चार गुना भर्ती कर दो, क्योंकि आप सेवेंटी फाइव परसेंट को हटा रहे हो, तो ये थोड़ा इश्यू है। तो ये जो चीज़ है इस आलोचना को ऐसे हटाया जा सकता है। अब जो कुछ आर्मी पर्सन है, सीनियर रिटायर्ड आर्मी पर्सन, वो आलोचना कर रहे हैं कि इससे सैन्य दक्षता में कमी आ जाएगी। हमारे जो भारतीय सेना है आ, वो काफ़ी दक्ष सेना मानी जाती है। हमने उन्नीस सौ बासठ के वार को छोड़ दे तो जितने भी वार लड़े हैं वो जीते हैं, तो अब इसमें कमी कैसे आएगी? इसके तहत क्या होगा, जो agniveer होंगे उनको स्किल एंड ट्रेनिंग की जो शिक्षा दी जाएगी, वो ट्रेनिंग जो उनकी होगी वो सिर्फ छः माह की होगी। अब छः माह में किसी भी सैनिक को दक्ष नहीं किया जा सकता। अभी जो आर्मी में रिक्रूटमेंट होते हैं उनको ग्यारह माह की ट्रेनिंग दी जाती है जनरली, ठीक है। तो अब ये छः माह की ट्रेनिंग और ये ग्यारह माह की ट्रेनिंग, तो उसमें थोड़ा फ़र्क आ जाएगा, वो इतने कुशल नहीं हो पाएंगे। तो वो कैसे एक, जैसे मान लो भारत और पाकिस्तान युद्ध हो जाए, अब agniveer है, उसके सिर्फ छः महीने की ट्रेनिंग ली, वो पाकिस्तान के दक्ष सैनिक का दक्ष सैनिक का कैसे मुकाबला करेगा, ये आलोचना की जा रही है। तो इसमें भी सरकार थोड़ा बीच का रास्ता ये निकाल सकती है मेरे ख्याल से कि इस स्कीम का टेन्योर थोड़ा बढ़ा दे, चार साल की जगह पाँच साल कर दो, आप उसको ट्रेनिंग तो प्रॉपर दो ताकि वो जब युद्ध लड़े तो वो उसमें कुल मतलब कह सके काफ़ी दक्ष हो, ताकि अच्छे से फाइट कर सके। दूसरी चीज़ है कि जो आर्मी वाले रिटायर्ड ऑफिसर्स वाला आलोचना कर रहे हैं कि मोटिवेशन की कमी आ जाएगी। अब एक व्यक्ति युद्ध लड़ रहा है, उसके मोटिवेशन की कमी ऐसे हो कि मैं तो चार साल बाद चला जाऊँगा, तो फिर मैं आर्मी के लिए क्यों लड़ूँ या मैं क्यों रिस्क लूँ, ये मोटिवेशन की कमी हो सकती है। तो दोस्तों मुझे ये आलोचना सही इसलिए नहीं लगती क्योंकि आप जब जा रहे हो, agniveer बन गए हो, तो आपको थोड़ी पता है कि चार साल बाद आप टर्मिनेट ही होने वाला हो। इवन मोटिवेशन ज़्यादा मिलेगा कि मैं अच्छा परफॉर्म करूंगा तो हो सकता है कि मुझे परमानेंट कर दिया जाए। तो मुझे लगता है मोटिवेशन बढ़ेगा ना कि घटेगा, ये पर्सनली मेरा ओपिनियन है। और हमें किसी भी स्कीम का स्वागत करना चाहिए उसके अच्छे पहलू को देखते हुए। बाद में अगर उसमें कमियाँ आएगी तो धीरे धीरे उन कमियों को दूर भी किया जाएगा।
अगली जो आलोचना की जाती है कि समाज का सैन्यकरण हो जाएगा। ये तो तय है कि जितने अग्निवीरों की भर्ती होगी उनमें से 75 परसेंट बाहर चले जाएंगे। जब बाहर चले जाएंगे तो वो आ, समाज में जाएंगे और समाज का सैन्यकरण हो जाएगा, यानी कि वो आतंकवादी उनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं क्योंकि ट्रेनिंग होंगी, हथियार चलाने में दक्ष होंगे। उग्रवादी उनको शामिल कर सकते हैं, एवं जो गैंग्स होती है लॉरेंस गैंग वगैरह, वो भी उनको अपने गैंग का हिस्सा बना सकती है। तो इससे समाज में ये सारी जो आपराधिक गतिविधियाँ वो बढ़ सकती है। तो दोस्तों अगर ऐसी बात हम कहते हैं तो हम जो सैन्य ट्रेनिंग है उनमें जो अनुशासन सिखाया जाए उस पर सवाल उठा रहे हैं। इवन दोस्तों ये होगा कि वो और मजबूत बने बन के उभरेंगे। हो सकता है कि आतंकवादी गतिविधियाँ हो, कसाब जैसे लोग हमला कर दे मुंबई पे, और ये जो 75 परसेंट लोग उनमें से वहाँ कोई मौजूद हो और, और कसाब को मार दे वहाँ, ठीक है, या फिर उन जैसे आतंकवादियों को वो सफाई कर दे। इवन जो कमांडो को मंगाने की जरूरत नहीं, जो बुलवाने की जरूरत ही नहीं पड़े, क्योंकि उनमें अनुशासन होगा, समाज में अनुशासन आ सकता है। अगला होगा कि अगला जो आलोचना की जाती है कि जो आर्मी में रेजिमेंट सिस्टम चलता है वो खत्म हो जाएगा। रेजिमेंट सिस्टम मतलब अभी क्या कुछ एरिया वाइज और कुछ कास्ट वाइज जो भर्तियाँ हो, जैसे जाट रेजिमेंट है, राजपूत रेजिमेंट है, सिख रेजिमेंट है, ऐसा रेजिमेंट चलता है। इसमें ऑल इंडिया कैडर बनेगा agniveer में। तो दोस्तों जो रेजिमेंट सिस्टम खत्म होने की बात है तो दोस्तों आपको पता ही कि अभी अहीर रेजिमेंट को लेकर भी आंदोलन चल रहा था कुछ समय पहले। तो ये तो एक तरह से आर्मी में मतलब कास्ट को बढ़ावा देने वाला कदम था, अंग्रेजों के टाइम शुरू किया हुआ था। तो अगर ये खत्म होता है तो इसमें कुछ गलत नहीं है, तो ये जो आलोचना है उसको भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी फ़ायदे की। तो दोस्तों पहला फ़ायदा मिलेगा agniveer yojana का, जो आर्मी है वो जवान होगी। जवान कैसे? अभी आर्मी की जो औसत आयु है वो बत्तीस वर्ष है, और अगर ये agniveer योजना लागू हो जाती है तो ये एवरेज जो आयु है वो घट के हो जाती है कि मतलब टारगेट आ जाएगा एक एक टाइम के बाद पच्चीस वर्ष जो उसकी है औसत आयु आर्मी की हो जाएगी। यानी आर्मी अधिक जवान होगी, एक जवान व्यक्ति अधिक बेहतर ढंग से न केवल हथियारों का यूज कर सकता है, क्योंकि एक युवा होता है वो तकनीकों को लेकर सहज होता है, अपडेट होता है, प्लस उसमें शारीरिक रूप से युद्ध लड़ने की, मानसिक रूप से प्लानिंग करने की क्षमता अधिक होती है। तो वो जो उसका कह सकते हैं जीवन काल का जो सबसे बेहतरीन जो आयु वर्ष होते हैं वो उसको देश के लिए समर्पित कर पाएगा। दूसरा ये होगा कि अभी सरकार को क्या है कि काफ़ी जो अपनी जो आर्मी को लेकर जीडीपी का हिस्सा खर्च किया जाता है, उसका एक बड़ा जो हिस्सा है वो खर्च कर रही है पेंशन में, वो वो जो खर्च कर रही है उनकी वेतन में, तो वो पैसा बचेगा, क्योंकि चार साल बाद काफ़ी लोग रिटायर हो जाएंगे और हर चार साल बाद कोई ना कोई आते रहेंगे और एक बार सर्कल चलता रहेगा। ये पिचहत्तर परसेंट बाहर होंगे, फिर नए आ जाएंगे, फिर जाएंगे, फिर नए आ जाएंगे। ऐसे सरकार का पैसा थोड़ा बचेगा, उनको उनको, उनको एक परमानेंट जवान की तुलना में कम पैसा देना पड़ेगा। अब ये सरकार का जो पैसा बचेगा उसे सरकार सेना के लिए नए हथियार खरीदेगी, जो नई नई आर्मी के क्षेत्र में रिवोल्यूशन हो रहे हैं, ठीक है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, जो टेक्नोलॉजी अपडेशन हुआ रहा है, नए नए हथियार आ रहे हैं, रोबोटिक जो आ रही है, नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, उनमें इन्वेस्ट करेगी, नए नए हथियार खरीदेंगे, नए नए मतलब फाइटर प्लेन खरीद सकते हैं और भी कुछ चीज़ें खरीद सकते हैं। तो ये सारे हमारे जो सेना का आधुनिकीकरण होगा, जिससे हम चीन, पाकिस्तान जैसे दुश्मनों का बेहतर ढंग से सामना कर पाएंगे। दूसरी चीज़ होगा, जैसे मैंने बताया था, पहले ही बताया था आलोचना में जब मैं इसको बीच का रास्ता निकाल रहा था, कि युवाओं और समाज में अनुशासन आएगा। अभी युवाओं की प्रॉब्लम क्या है, हमारे देश के सामने जो बड़ी चुनौती है कि आज के जो युवा हैं वो ड्रग्स, सिगरेट इनके शिकार हो रहे हैं। तो अब क्या होगा कि जब युवा आर्मी में जाएंगे तो एक तो सोशल मीडिया से दूर हो जाएंगे, ड्रग्स से दूर हो जाएंगे, वहाँ पे अनुशासित होंगे। तो वो अनुशासन उनका जब वो सिविल लाइफ में आएंगे तब भी सिविल लाइफ में वो अनुशासन उनको दिखेगा। तो ये चीज़ हो सकती है। चौथा जो फ़ायदा हो सकता है कि आपदा में अगर मान लो देश के सामने कोई आपदा आ गई, किसी ने आक्रमण कर दिया, चीन और पाकिस्तान एक साथ आक्रमण कर दिया, तो ये जो पहले से जो रिटायर्ड है, चार साल में रिटायर्ड हुए, वो वापस से आर्मी लाइफ में बुलवाए जा सकते हैं, तो वहाँ पे काम आ सकते हैं। या फिर देश में कोई ट्रेजेडी होगी छोटी मोटी, जैसे कहीं हादसा हो गया, जैसे मैंने अक्सा वाला एग्जाम्पल लिया था, या फिर कहीं आग लग गई, कुछ छोटी छोटी चीज़ हो गई, कहीं जल आपदा आ गई, तो ऐसी सिचुएशन में ये लोग काम कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें थोड़े दो तीन और वे फॉरवर्ड अपनाए जा सकते हैं। वो चार साल जो करें उसमें अगर सत्रह साल का कोई है, बारहवीं पास वाला है, तो उनको साथ में कोई इग्नू से थ्रू या ओपन यूनिवर्सिटी के थ्रू उनको कुछ स्किल भी दे दिया जाए रोजगार का, ताकि वो जब इसको आ, पास करे वापस से, अगर वो उनका सिलेक्शन परमानेंट जवान के तौर पर नहीं हो तो वो कुछ और एग्जाम भी दे सके और कंपटीशन लाइफ में बने रहें। तो ये आ, जो इस पूरे agniveer yojana के पॉजिटिव, नेगेटिव, वे फॉरवर्ड, बीच का रास्ता और इसकी बेसिक्स हमने डिस्कस की इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।